सभी अभ्यर्थियों को सुप्रभात। तो कैसे हो सभी? तो दोस्तों, कल की डेट में जब न्यूज़पेपर में police bharti को लेकर एक लेटेस्ट अपडेट सामने आई तो सभी बेरोजगार अभ्यर्थियों के मन में ये जिज्ञासा उत्पन्न हुई कि आखिरकार police bharti का विज्ञापन कब तक आएगा। फिलहाल उनके पास एक भर्ती फिर भी थी, उसके लिए आवेदन के लिए उनके पास डेट भी थी, वो भर्ती थी आबकारी सिपाही, प्रवर्तन सिपाही। इस भर्ती पर ध्यान आकर्षित ना करते हुए उनकी जिज्ञासा जो उत्पन्न हुई वो police कांस्टेबल को लेके हुई। आखिरकार police कांस्टेबल में कई सारे अभ्यर्थियों के जो है यहाँ पे अपने सपने हैं और वो सपने को साकार करना चाहते हैं। और आखिरकार जब न्यूज़ से ही, खाली न्यूज़ ही आई, यदि भर्ती आती तो फिलहाल यहाँ पे कितना बड़ा जो है खुशखबरी यहाँ पे बेरोजगार अभ्यर्थियों को मिलती। न्यूज़ से ही इतने ज़्यादा उनमें जिज्ञासा उत्पन्न हुई। आज की इस वीडियो में आपको मैं police bharti को लेकर एक लेटेस्ट अपडेट बताने वाला हूँ कि कब तक ये आपका नोटिफिकेशन आउट कराया जा सकता है, साथ ही जो है लिखित परीक्षा या फिर कितनी एक्टिविटी से होकर गुजरना पड़ेगा और कुछ इसमें नई चीज़ें भी ऐड करे कराई जाएंगी इस बार भर्ती में। पूरी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूँ, आयु सीमा के रिगार्डिंग पूरी जानकारी। आइए स्टार्ट करते हैं। तो कल की डेट में ये न्यूज आई थी जिसमें बताया गया था कि छः महीने में police की भर्तियां होंगी। डीजीपी अभिनव कुमार ने ये जानकारी हमें दी थी। जैसे कि प्रीवियस जब अगले साल यानी 2023 में जब police स्मृति दिवस हुआ था तो उस समय धामी जी ने एक घोषणा करी थी कि जो है कि 1800 जो है police विभाग में police कांस्टेबलों की भर्ती होंगी, जिसमें मेल एंड फीमेल दोनों के लिए वैकेंसी रिलीज होंगी। और ये जो वैकेंसी रिलीज होंगी इसके लिए जो आयु सीमा रहेगी वो 18 से लेके 22 तक अभी तक जो है ये चलती आई है, जबकि महिलाओं के लिए 25 वर्ष अधिकतम है। और आयु सीमा की बात करूँ तो आयु सीमा इस बार बढ़ने की पूरी संभावना है। आयु सीमा जैसे कि आप जानते हैं कि अभी जो है police कांस्टेबल की जो भर्ती आई है वो यूपी police में आई है साठ हज़ार प्लस पर। तो जैसे ही वहाँ पे या वहाँ के अभ्यर्थियों ने police कांस्टेबल की आयु सीमा बढ़ाने की पर विचार विमर्श किया या फिर अपने मत दिए या फिर अनशन करा या फिर कुछ भी उन्होंने हड़ताल वगैरह करी, तो उनकी मांगें यूपी सरकार यानी योगी सरकार ने सुन ली थी। उसी तरह से यहाँ पे मुझे जहाँ तक लगता है इस बार यदि police कांस्टेबल की जो एज है उत्तराखंड में भी बढ़ाने की मांग रहेगी तो इसमें भी आप थ्री वर्ष तक मान सकते हैं।
थ्री वर्ष तक आपकी जो है यहाँ पे बढ़ जाएगी, यानी 22 से लेकर 25 वर्ष यहाँ पे मेल कैंडिडेट्स के लिए हो जाएगी, जैसे कि यूपी police में हो गया है। उसी तरह से यदि फीमेल की बात करूँ तो फीमेल के लिए यहाँ पे 25 वर्ष जो अधिकतम है, मैक्सिमम है, उसके लिए जो हो जाएगी वो 28 वर्ष जनरल कैटेगरी के लिए है। एनी कैटेगरी के लिए यहाँ पे और और ज़्यादा छूट मिलेगी, जिसमें तीन वर्ष की छूट होती है किसी कैटेगरी में, किसी में पाँच वर्ष की छूट होती है। तो इस तरह से यहाँ पर छूट मिलेगी। यानी आप मान के चलिए कि जो आपकी मिनिमम रहेगी एज वो अठारह से लेके अठारह मिनिमम रहेगी और मैक्सिमम पच्चीस रहेगी मेल कैंडिडेट्स और ये जनरल कैटेगरी। और उस हिसाब से यदि आप कैटेगरीज वाइज या रिजर्व कैटेगरी के हैं तो उस उस आधार पर आप देख सकते हैं। उसी प्रकार से यदि बात करें फीमेल की तो अठारह मिनिमम रहेगी और मैक्सिमम रहेगी यहाँ पे अट्ठाईस वर्ष। तो ये रहेगा आपका एज का जो फैक्टर रहेगा, इस तरह से रहेगा। तो जो ये वैकेंसी रिलीज होंगी, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि छः महीने में police bharti, police की भर्तियाँ होंगी। अब ये साफ नहीं कहा गया है कि जो है कब होंगी, छः महीने मतलब छः महीने बताया गया, यानी एक मान के चलिए यदि जनवरी में ये न्यूज आई है तो आप मान के चलिए जो आपका ये नोटिफिकेशन रिलीज होगा वो जून और जुलाई के माह में जारी कर दिया जाएगा। तो आखिरकार एक आपको संकेत मिल चुका है कि जो भर्ती होंगी ना, ये भर्ती आपकी सिक्स मंथ के बाद आप यानी कि जून जुलाई तक आपको ये दिखेंगी या फिर जून तक दिख जाएंगी। तो आपके पास करीबन सिक्स माह का यहाँ पे टाइम मिला है, सिक्स मंथ की सिक्स मंथ का आपके पास टाइम है। तो इस दौरान आपको किन किन एक्टिविटी पर फोकस करना होगा। सबसे पहले जो एक्टिविटी रहने वाली है वो आपको फोकस करना है फिजिकल पर, जिसमें आपका शारीरिक मापदंड होता है, जिसे हम बोलते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट। ठीक है, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट आपका फोकस होना चाहिए, जिसमें आपकी शारीरिक दक्षता परीक्षा में, इसमें आप मापदंड में क्या होता है कि आपकी चेस्ट मेजरिंग की जाती है, तो आपकी चेस्ट का में आप चेस्ट एक्सरसाइज कर सकते हैं, पुशअप वगैरह कर सकते हैं, पुलअप वगैरह कर सकते हैं। मतलब आपको अपने फिजिकली रूप से अपने जो शरीर है उसको फिट करना होगा, जिसमें आपको पता ही है कि आप आपके जो मापदंड होता है, मापदंड में चेस्ट मेजरिंग होती है और साथ ही जो फीमेल के लिए होती है वो इसमें जो होता है वो होता है वेट का। वेट 45 केजी से ऊपर होना चाहिए। जिन महिलाओं का 45 केजी से ऊपर नहीं है तो वो अपना वेट गेन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा आने वाली है अठारह सौ पोस्ट पर। ये मौका आपको बार बार नहीं मिलेगा, तो अभी से आप तैयारी कर लें। आपको एक यहाँ पे संकेत मिल चुका है कि सिक्स मंथ के बाद आपको ये जो है वैकेंसी रिलीज होंगी हो जाएंगी। तो आपको यहाँ पे एक सीरियस जोन में लेना होगा इस न्यूज़ को। सिक्स मंथ के बाद आपको ये वैकेंसी जल्द ही रिलीज हो जाएंगी, तो आपको यहाँ पे अपना कमर कस लेनी होगी अभी से। तो फिजिकल में आपको क्या करना है, सारे मापदंड में आपकी यदि सारे मापदंड आपको क्रॉस करना ही करना है। सारे मापदंड को क्रॉस करने के बाद ही आपकी जो है शारीरिक दक्षता परीक्षा होती है। शारीरिक दक्षता परीक्षा जिसे हम पीईटी कहते हैं, ठीक है, पीईटी में आपको पता है कि इसमें तीन एक्टिविटी कराई जाती हैं, जिसमें दौड़ होती है, क्रिकेट बॉल थ्रो होती है और लंबी कूद होती है। जैसे कि आबकारी सिपाही में अभी दे रखा है, आपको तीन प्रकार के शेड्यूल दे रखे हैं, उसी प्रकार का शेड्यूल आपका होगा, जिसमें सबसे पहले मैं मानता हूँ कि आपकी जो है वो यहाँ पे वो लंबी कूद होगी, फिर उसके बाद क्रिकेट बॉल थ्रो होगी और उसके बाद आपकी दौड़ लास्ट में करवाई जाएगी। तो इस प्रकार की एक्टिविटी होंगी इसमें। तो इन सारी एक्टिविटी में आपकी जो है यहाँ पे कमांड अच्छी तरह से होनी चाहिए, क्योंकि कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। कंपटीशन आपका बढ़ लगातार बढ़ रहा है, तो जैसे ही अब ये लगातार ये आपका कंपटीशन बढ़ता ही जाएगा, इस तरह से ये कम नहीं होने वाला है। सारे लोग जो है जागरूक हो चुके हैं, वो अपनी मेहनत पर ज़्यादा फोकस यहाँ पे आपको करना होगा। तो देखिए, आपका यदि फिजिकल कंप्लीट है, फिजिकल के बाद आपका मेडिकली रूप से भी फिट होना अति आवश्यक है। मेडिकल में आपके जो आई हैं वो सिक्स बाई सिक्स के होनी चाहिए। साथ ही जो आपकी पैर वगैरह है और उसके बाद है जो आपकी आइज़ का टेस्ट होगा, कलर ब्लाइंडनेस का, वो भी आपकी सही होनी चाहिए। मेडिकल में ये सारे क्रॉस कर लेते हैं तो आप यहाँ पे फिजिकल मेडिकल दोनों रूप से फिट हो जाते हैं। उसके बाद आपका जो रहता है सबसे मेन जो होता है रिटन एग्ज़ाम। रिटन एग्ज़ाम जो होगा ये आपका हंड्रेड मार्क्स का होता है, जिसका सिलेबस हर कोई जानता है, हर कोई उस सिलेबस से परिचित है। यदि सिलेबस पता नहीं है तो आपको मैं बता दूँ कि जो आबकारी सिपाही का अभी वैकेंसी रिलीज हुई है या इसका जो फिजिकल होने वाला है, जिसका जो सिलेबस है उसी सिलेबस के उसी वही सिलेबस आपका रहने वाला है इस वाले police bharti में भी। तो उस सिलेबस को आप पूरी तरह से यहाँ पे खंगाल लीजिएगा, हर हर तरह से उसे आपको क्या करना है, प्रिपेयर कर लेना है अभी से ही। यानी कि अभी आप दोनों एक्टिविटी करिए, फिजिकल भी करिए और मेंटली भी करिए। यानी मेंटली में क्या करना है, आपको रिटन एग्जाम की तैयारी यहाँ पे करनी है। सबसे ज़्यादा फोकस आपको करंट अफेयर पर करना है, क्योंकि हर कोई जो पुराने क्वेश्चन भी हैं उनको नए करंट अफेयर के साथ जोड़ा जा रहा है और क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं, यानी घुमा के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो आपको यहाँ पे करंट की नॉलेज होनी चाहिए, प्लस में आपकी रीजनिंग और मैथ्स से संबंधित क्वेश्चन पर फोकस आप जरूर कर रहे हैं। कुछ आपको यहाँ पे जीएस यानी जनरल साइंस पर फोकस जरूर करना है। जनरल साइंस से क्वेश्चन एक दो क्वेश्चन बनाता ही बनाता है। तो यहाँ पे इस तरह से आपको यहाँ पे लिखित एग्जाम की भी तैयारी कर लेनी है। तो इस तरह से यदि आप फिजिकल, रिटर्न और मेडिकल तीनों रूप से फिट हो जाते हैं तो आप फाइनली यहाँ पे सिलेक्शन के कगार पर आ जाते हैं। फिलहाल यहाँ पे एक और न्यूज़ बताई गई है कि जो डीजीपी अभिनय कुमार हैं उन्होंने कहा है कि इस बार जो भर्ती आएंगी उसकी जो है भर्ती में वेटिंग लिस्ट का प्रावधान होगा। वेटिंग लिस्ट का प्रावधान होने से ये फ़ायदा हो जाएगा जो बेरोजगार अभ्यर्थी है उनका यहाँ पे उनको यहाँ पर रोज़गार का अवसर जल्द मिल जाएगा, क्योंकि जब कोई अभ्यर्थी police कांस्टेबल सिलेक्टेड है और उसका किसी एनी एग्जाम, उस बड़े एग्जाम में भी सिलेक्शन हो गया है और उसने police कांस्टेबल की भर्ती police कांस्टेबल से त्यागपत्र दे दिया है या फिर उसने वहाँ से रिजाइन दे दिया है, तो ऐसी स्थिति में उसकी स्थान पर जिसकी मेरिट उसके नीचे होगी उसको क्या मिल जाएगा, यहाँ पे जॉब मिल जाएगी। इस तरह से यहाँ पे एक प्रावधान किया गया है police प्रशासन की ओर से। तो ये जल्द ही आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। जब भी नोटिफिकेशन आउट होता है आपको मैं तुरंत जानकारी दे दूंगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।